Hello guys, welcome back to our daily quiz series. ठीक है, तो आज के सीरीज में दो क्वेश्चंस हैं और ये दो क्वेश्चंस आपके यूट्यूब के कम्युनिटी पोस्ट में मिल जाएंगे, टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएंगे और फेसबुक पेज पे भी मिल जाएंगे। तो I hope आपने सॉल्व कर लिया होगा। स्टिल अगर आपने सॉल्व नहीं किया होगा तो ये एक टाइम है जहां पे आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हो और सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, राइट। अगर आपने सॉल्व नहीं किया तो अभी आप पॉज कर लो और सॉल्व कर लो और अपने आंसर को कमेंट करना। ठीक है, चलो, तो I hope आपने सॉल्व कर लिया होगा। अब सीखते हैं कुछ क्वेश्चन। ठीक है, दिखने में सिंपल, ये जो दो क्वेश्चन है बहुत ही सिंपल है, लेकिन है क्या इसके पीछे थोड़ा सा कंटेक्चुअली मीनिंग, ग्रामर बेस्ड नहीं, थोड़ा मीनिंग बेस्ड ये क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। ठीक है, तो चलो पहले क्वेश्चन को देखते हैं। अब जब पहला क्वेश्चन मैंने दिया, children learn a lot by doing things alone. छोटा सा क्वेश्चन है, मीनिंग भी समझ में आ जा रहा है कि बच्चे बहुत ज्यादा सीखते हैं जब वो अकेले होते हैं। ठीक है, तो आपका आंसर इसमें क्या आया था आपने सोच लिया होगा और I hope आपने कमेंट भी कर दिया होगा। ठीक है, अब चलो इसे देखते हैं। Children learn a lot, a lot ठीक है, चिल्ड्रन मेरा सब्जेक्ट प्लूरल है, इसके हिसाब से वर्ब का we one भी ठीक दिया हुआ है, यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो पार्ट ए में कोई प्रॉब्लम नहीं है। A lot by doing things, ठीक है, अलोन। अब ये देखो जो वर्ड अलोन है ना, गड़बड़ यहाँ पे। अब बहुत लोग जो थोड़ा सा स्पीड में पढ़ के निकल जाएंगे या मीनिंग वर्ड का प्रॉपर मीनिंग या यूसेज अगर नहीं जानेंगे तो उनका पक्का यहाँ पे गलती होगा। अब अलोन एक्चुअली क्या होता है, अब रहते हो अलोन, अगर जैसे लोनली बोले तो लोनली क्या होता है, एकांत में होना या अकेलापन होना। अलोन मतलब अकेला रहना। लेकिन अगर जब आप बोल रहे हो कि बच्चे खुद से जब कुछ काम करते हैं तब वो कुछ जाके सीखते हैं, तो ये वर्ड का जो यूजेज है ये गलत है, अलोन यहां नहीं होगा। ठीक है, तो अब क्या होगा, अभी भी टाइम आप सोच सकते हो। ठीक है, तो children learn a lot by doing things alone नहीं होगा, यहां पे अलोन के जगह पे आपको यूज करना पड़ेगा ऑन their own, मतलब अपने से सीख के प्रैक्टिस करके जब हम करते हैं तो हम on our own, on his own, on their own, मतलब आप ये प्रोनाउन जो है ये यूज कर सकते हैं, या फिर जो ये पॉजिटिव केस है वो यूज कर सकते हैं अपने सेंटेंस के हिसाब से। तो अलोन का यूज नहीं होगा। हाँ, अब अलोन का यूज कैसे कर सकते हैं, जैसे I live alone, किसी के साथ नहीं रहते, तो ये सेंस आता है। लेकिन जब खुद से प्रैक्टिस करके सीखना है तो अलोन वर्ड कॉन्टेक्चुअली इसका मीनिंग गलत हो जाता है। तो I hope आपको कुछ यहां सीखने को मिला। स्टिल अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है, आप डाउट, अ, कमेंट करो, उस पर हम लोग डिबेट कर सकते हैं, सीख सकते हैं। कुछ नया कॉन्सेप्ट आएगा तो उसे भी मैं रिप्लाई करूंगा जरूर। ठीक है, question number two, question number two बहुत ही इंटरेस्टिंग था। इसमें एक स्टूडेंट का आंसर बहुत ही, अ, उन्होंने सेंटेंस को सही कर दिया, ठीक है, और बड़ा ही इंटरेस्टिंग आंसर दिया था, वो मैं शेयर करता हूं आपसे। अब देखो क्वेश्चन नंबर टू क्या है, walking along the city after dark is not a good idea. अब मीनिंग तो समझ में आ जा रहा है कि डार्क अंधेरा होने के बाद सिटी में अकेला चलना सही नहीं होता है, ठीक है, या सिटी से पास होना सही नहीं होता। अब देखो अलोंग का मतलब क्या होता है? अलोंग का मतलब होता है जब आप, जब आप किसी चीज के साथ पैरेलली चल रहे हो, जैसे वॉकिंग अलोंग द रोड या फुटपाथ, रोड के किनारे किनारे आप पैरेलली चलते हो, तो ये जब पैरेलल रिलेशनशिप स्टैब्लिश होता है तब आप अलोंग का यूज करते हो। तो अब इस सेंटेंस में गड़बड़ क्या है? तो गड़बड़ क्या है कि ये प्रेपोजिशन का यूज गलत यूज किया हुआ है। तो पहले तो एक तरीका आप ये करो कि अलोंग के जगह पे आपको यूज कर सकते हो थ्रू का यूज, आप थ्रू का यूज कर लो कि सिटी के थ्रू, यानी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट सिटी के बीचों बीच जाते हैं तो हम थ्रू का यूज करते हैं। अलोंग कब बोलेंगे? जब किसी चीज के पैरेलली जाएंगे तो थ्रू बोलो। अब ये बोलोगे कि सर हम अलोंग क्यों लगाएं, क्यों हटाएं, थ्रू क्यों लगाएं, हम तो अलोंग भी लगा सकते हैं। तो देखो मीनिंग क्या आ रहा है, अगर मीनिंग दे रहा है walking through the city, city तो सिटी के बीचों बीच जाना, अगर ये सिटी नहीं रहता, रोड वगैरह रहता तो हम अलोंग बोल सकते थे, लेकिन जो सिटी है ना कंटेक्चुअली यहाँ पे फिट किया हुआ है, तो हमको ये समझना है कि शहर से पार होना अंधेरा होने के बाद ये मीनिंग दे रहा मेरा, ठीक है, तो इसलिए मुझे थ्रू लगाना पड़ेगा। अब एक स्टूडेंट ने यहाँ पे क्या किया, एक स्टूडेंट ने मुझे बोला कि सर क्या इस सेंटेंस को ऐसे लिख सकते हैं कि वॉकिंग अलोंग की जगह पे आप alone, walking alone in the city, walking alone in the city after dark is, uh, not a good idea. तो ठीक है, कंटेक्चुअली ग्रामेटिकली ये भी सही हो जाएगा, मैं इसे नहीं बोलता कि ये गलत है। Walking alone in the city after dark मतलब अकेला चलना डार्क के बाद, uh, सही नहीं है, नॉट अ गुड आइडिया, तो ये भी सेंटेंस सही है। तो खैर दोनों भी, दोनों किस्म से भी एक क्रिएटिविटी दिखती है स्टूडेंट के यहाँ पे, तो खैर दोनों भी तरीके से ऑप्शन आपका यही आ रहा है और एरर जो है, जो यानी आपका गलत जो ऑप्शन आपको चूज करना वो यही है, ठीक है। तो ठीक है, इस तरह से भी कर सकते हो, लेकिन अगर आप प्रीपोजिशन बेस्ड देखोगे तो अलोंग की जगह पे आप थ्रू यूज करो तो वो ज्यादा बेटर हो जाता है, ठीक है। तो आई होप आपको कुछ सीखने को मिला, और स्टिल अगर कोई डाउट मन में है तो प्लीज कमेंट करो, I will be more than happy to address it, ठीक है। तो आज का सेशन यही रखते हैं, मिलते हैं अगले सेशन पे। थैंक्स फॉर ट्यूनिंग इन, ठीक है। Till then, happy learning and bye for now.